Hello all of you and welcome back again. So आप सभी का स्वागत है जनवरी 2023 के अंदर। Happy new year to all of you. So I hope अब आप डेट लिखने में 2022 नहीं 2023 लिखते होंगे। सो, तो चलिए आज का जो हमारा वीडियो है वो जनवरी के करंट अफेयर्स के ऊपर है, जिसके के अंदर दिसंबर के करंट अफेयर्स आपके कवर्ड होंगे। तो इस मैगज़ीन की शुरुआत करें उससे पहले जो लोग नए हैं, जो लोग नए हमारे साथ में जुड़े हैं, उन सभी को बता दें कि अगर आप RAS की तैयारी कर रहे हैं, आरपीएससी के किसी भी एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं, इवन अगर आप एसएससी बैंकिंग की भी तैयारी कर रहे हैं, तो आपको करंट अफेयर्स के लिए सबसे बेस्ट मैगज़ीन है कि आप क्रोनोलॉजी मैगज़ीन को रेफ़र करें। ऐसा इसीलिए क्योंकि जितने भी अगर आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस देखेंगे अभी RAS के स्पेशली मैं कहूँ, और उसके अलावा भी अब सेकंड ग्रेड का पेपर भी कंप्लीट हुआ है, तो उसके भी अगर आप क्वेश्चंस देखेंगे जीके के, तो डायरेक्टली करंट अफेयर्स आपको यहाँ से देखने को मिल जाएंगे। तो अगर आप सोच रहे हैं कि न्यूज़पेपर से पढ़ के कटिंग वगैरह हम कर लें, कंपाइल कर लें, तो काफ़ी कम्बरसम प्रोसेस है और आपको टाइम भी ज़्यादा लगेगा। तो डायरेक्टली न्यूज़पेपर की चीज़ें ही आपको क्रोनोलॉजी में कंपाइल्ड मिलती हैं, तो आपको वो एक्स्ट्रा एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। ऑलरेडी लोगों ने करके आपको दिया है, आपको सिर्फ मैगजीन परचेज़ करनी है और इसको जो है पढ़ना है, और चाहें तो आप वीडियो भी देख सकते हैं। तो इसीलिए <laughs> तो जो लोग नए हैं वो सब इस चीज़ को ध्यान में रखें और प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन हैं उनसे मैच करते रहें, आपको पता चल जाएगा कि कहाँ से क्या क्वेश्चन जो है वो इसमें आ रहा है। जब भी हम मैगज़ीन पढ़ाते हैं तो अगर कोई क्वेश्चन वहाँ से देखने को मिलता है तो हम उसको वहाँ पर ज़रूर से बताते हैं आपको, ताकि आपका एक फेथ बढ़े। अगर आपने मेरी पुराने वीडियोस देखे होंगे तो आपको वहाँ पर दिख जाएगा कि हम क्वेश्चंस को भी डिस्कस करते रहते हैं बीच बीच में, ताकि आपको पता रहे कि ये क्वेश्चन इस तरीके से एग्जाम में पूछा गया है। तो चलिए अब हम जो है मैगज़ीन को स्टार्ट करेंगे। और एक और इन्फॉर्मेशन कि अगर जो भी लोग इस मैगज़ीन को परचेज़ नहीं कर पाते हैं तो जैसे ही इसके वीडियोस कंप्लीट होंगे तो हम टेलीग्राम चैनल है हमारा, उस पर हम इस मैगज़ीन का पीडीएफ अपलोड कर देते हैं, तो आप वहाँ से जा कर के इसको जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। काफ़ी सारी खबरें हमको पढ़नी है, स्पोर्ट्स से रिलेटेड, पॉलिटिक्स से रिलेटेड, पर्सन इन न्यूज़ से रिलेटेड चीज़ें, तो ये सारी चीज़ें अब हमको स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखिए कि जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ है, आपको पता ही है फीफा वर्ल्ड कप इस बार पहली बार कतर में हुआ था, ठीक है। और छत्तीस साल में पहली बार किसी छत्तीस साल में पहली बार जो है अर्जेंटीना ने इसको जो है वो जीता है। अर्जेंटीना के कप्तान आप जानते ही हैं, सबके फेवरेट, मेरे फेवरेट लियोनेल मेसी, और <laughs> इन्होंने जो है अर्जेंटीना ने इस बार इसको जीत लिया है फीफा वर्ल्ड कप को। फ्रांस को हरा करके जो है इस प्रतियोगिता को इन्होंने जीता है। और आगे जो डिटेल्स होंगी उनको हम बाद में पढ़ेंगे, फिलहाल इतना ध्यान रखिएगा कि अर्जेंटीना ने इसको जीता है फ्रांस को हरा करके, और इसका आयोजन जो है वो कतर के अंदर किया गया था। फिर यहाँ पर आप देखिए, ये थोड़ी सी आपको ब्लर दिख रही होगी, ये गुजरात और हिमाचल प्रदेश के जो इलेक्शंस है उससे रिलेटेड न्यूज़ है। तो आपको पता है कि गुजरात तो बीजेपी का गढ़ है, तो सातवीं बार जो है वहाँ पर बीजेपी की ही गवर्नमेंट बनी है। अगर सीट्स की बात करें तो लेजिस्लेटिव असेंबली की 182 सीट्स है वहाँ पर, और हिमाचल प्रदेश की अगर बात करें तो वहाँ पर इस बार बीजेपी को हरा करके कांग्रेस ने जो है वो सत्ता हासिल की है।
और अगर हिमाचल प्रदेश की बात करें तो वहाँ पर जो है वो 68 सीट्स जो हैं वो लेजिस्लेटिव असेंबली की हैं। उसके अलावा यहाँ देखिए नीचे जो आपको स्पोर्ट्स के ये जो खिलाड़ी दिख रहे हैं, ये वुमेंस जो एफआईएच अभी कंप्लीट हुआ है हॉकी का उसको उससे रिलेटेड न्यूज़ है, इसको भी इंडिया ने जीता है और ये आपके स्पेन के अंदर आयोजित किया गया था और इसको इंडिया ने जो है वो जीता है। तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। फिर देखिए यहाँ पर जो एक वुमेन आपको दिख रही हैं और इनका जो नाम है वो है मनीषा रामदास। इनका नाम है मनीषा रामदास, इनका नाम ध्यान रखिएगा। और ये जो है आपकी बैडमिंटन से रिलेटेड है। और अभी जो है जो बी डब्ल्यू एफ है यानी कि विश्व बैडमिंटन महासंघ जो है उसने अपने कुछ अवार्ड्स जो है वो दिए हैं और उस अवार्ड्स के अंदर जो female para badminton player of the year का अवार्ड है वो इनको मिला है मनीषा रामदास को। तो ये आपको नाम ध्यान रखना है क्योंकि एग्जाम्स में पूछ लेते हैं कि हाल ही में चर्चित रही मनीषा रामदास जो है वो किस खेल से संबंधित है, तो आपको पता रहे कि ये जो है बैडमिंटन से संबंधित है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ देखिए कि ये जो महिला आपको यहाँ पर दिख रही हैं ये मिसेज वर्ल्ड का खिताब जीत करके लाई हैं यूएसए से। यूएसए के अंदर जो लास वेगास है वहाँ पर जो है ये प्रतियोगिता आयोजित की गई थी और इन्होंने इस प्रतियोगिता को जीता है। इनका नाम है सरगम कौशल और ये जम्मू एंड कश्मीर से हैं और इनको मिसेज वर्ल्ड जो है उसका खिताब इन्होंने जीता है। तो ये ध्यान रखिएगा आप, अमेरिका के लास वेगास में आयोजित किया गई थी प्रतियोगिता और जम्मू कश्मीर की जो आ, आ, ये महिला है इन्होंने ये पुरस्कार जीता है। फिर है, फिर देखिए आपके साहित्य अकादमी के पुरस्कार हैं, तो तीन अवार्ड्स आप साहित्य अकादमी के पढ़ेंगे, अनुवाद पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार और एक पुरस्कार और है साहित्य अकादमी का जो इसमें नहीं लिखा हुआ है, वो है आपका साहित्य अकादमी भाषा सम्मान। तो ये तीनों के तीनों अपन इसमें जो है आगे जाके पढ़ेंगे। फिर देखिए कि जो टाइम पत्रिका है यूएसए की बहुत ही प्रतिष्ठित टाइम पत्रिका है और इसका तो हर बार हम पढ़ते हैं कि किसको इस बार पर्सन ऑफ द ईयर का अवार्ड मिला है। इसमें क्या होता है कि ट्वेल्व जो मंथ्स हैं आपके बारह महीनों के अंदर किसने एक वर्ल्ड लीडर के रूप में अपनी एक छवि स्थापित की है उसको ये पुरस्कार मिलता है। जैसे पिछले साल अगर हम बताएँ तो एलन मस्क को ये अवार्ड, ये जो सम्मान है वो दिया गया था, पुरस्कार नहीं है एक सम्मान है, उसके फ्रंट पेज पे जो है उनका पिक्चर था टाइम मैगजीन में। और इस बार जो पर्सन ऑफ द ईयर है वो है आपके जो यूक्रेन के जो राष्ट्रपति है व्लादिमीर जेलेंस्की, उनको जो है ये सम्मान दिया गया है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर आरएस में क्वेश्चंस भी, क्वेश्चन भी आया हुआ है प्रीलिम्स के अंदर, इसलिए हमको इसको अच्छे से ध्यान रखना है। फिर देखिए कि जो आपका बायोडाइवर्सिटी है, सीबीडी है, जिसको हम कहते हैं कन्वेंशन ऑन बायोडाइवर्सिटी, आपको याद होगा कि 1992 के अंदर पृथ्वी सम्मेलन आयोजित किया गया था और उस समय सीबीडी सी बी डी पर भी जो है कई देशों ने हस्ताक्षर किए थे। इसके तहत यह है कि हमारी जो जैव विविधता है उसका हमको संरक्षण करना है। तो इस बार इसका पंद्रहवां सम्मेलन हुआ है। होना तो था कुनमिंग के अंदर, जो कि चाइना में है। तो कुनमिंग के अंदर ये आयोजित नहीं हो, हो पाया क्योंकि वहाँ पर आपको पता है कि कोविड के चलते जो है इसको स्थगित करना पड़ा। तो इसका आयोजन जो है मॉन्ट्रियल में हुआ है। मॉन्ट्रियल कहाँ पर है? कनाडा के अंदर है। तो ये आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि सीबीडी का आयोजन जो है वो कहाँ हुआ है? मॉन्ट्रियल कनाडा के अंदर हुआ है। फिर देखिए कि सामाजिक प्रगति सूचकांक है, इसको हम पढ़ेंगे। ये प्रधानमंत्री की जो इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल है उसके द्वारा इसको जारी किया जाता है। फिर देखिए यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात, इसका ये तो बहुत क्या कहूँ बासी करंट अफेयर्स है, हम पहले भी पढ़ चुके हैं। इसका जो चंद्रयान मिशन है, एक पहला ऐसा अरब देश है जिसने अपना चंद्रयान मिशन जो है वो लॉन्च किया है। तो इसका नाम जो है राशिद है और इसका मैंने एक शॉर्ट्स वीडियो भी बनाया था, तो इसके बारे में हम आगे और पढ़ लेंगे। फिर देखिए बैलिस्टिक मिसाइल है अग्नि फाइव, इसका नाइट ट्रायल जो है उसको सफल किया गया है, सफलता से उसको पूरा किया गया है। फिर देखिए विजय हज़ारे जो ट्रॉफी है, जो कि बीसीसीआई के द्वारा जो जो आपका डोमेस्टिक ये होता है, क्रिकेट होता है, घरेलू जिसको क्रिकेट कहते हैं, उसके अंदर जो विजय हज़ारे ट्रॉफी है उसका आयोजन किया गया था और सौराष्ट्र ने महाराष्ट्र को हरा करके जो है इस ट्रॉफी को जीता है। तो ये सारी खबरें हो चुकी हैं। अब हम पढ़ेंगे इसमें जो मुख्य आर्टिकल्स हैं उनके ऊपर चलते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए कि जो पहला आर्टिकल है वो शतरंज से रिलेटेड है, चेस से रिलेटेड है और इसमें भी हमको इसलिए पढ़ना है क्योंकि हमारे भारत के एक प्लेयर है जिन्होंने यहाँ पर रजत पदक जीता है, सिल्वर मेडल ये जीत करके लाई हैं। और चेस के अंदर महिलाओं में हमारे जो पदक विजेता है उनका नाम है कोनेरू हम्पी और इन्होंने जो है रजत पदक जीत करके भारत के लिए रजत पदक जीता है विश्व ब्लिट्स शतरंज चैंपियनशिप में, ठीक है। तो अब देखते हैं कि गोल्ड मेडल किसने जीता है और कांस्य पदक किसने जीता है। तो देखिए गोल्ड जीतने वाले कजाकिस्तान के खिलाड़ी हैं जिनका नाम है I am Bibisara Assaubayeva. इन्होंने तीसरी बार जो है वो स्वर्ण पदक इसमें जीता है। हो सकता है एग्जाम में पूछ ले तो थोड़ा सा नाम ध्यान रखिएगा। फिर देखिए कि रशिया की एक प्लेयर हैं जिनका नाम है I am Polina Shuvalova. तो ये जो है इन्होंने जीता है आपका कांस्य पदक। और अगर पुरुष वर्ग की बात करें तो नॉर्वे के खिलाड़ी हैं जिनका नाम है मैग्नस कार्लसन, इन्होंने जो है 1621 के स्कोर के साथ में जो है स्वर्ण पदक जीता है। और अमेरिका के खिलाड़ी हैं जिनका नाम है जी एम हिकारू नाकामुरा, जो कि जापान में जन्मे थे। ये ऐसे नाम जापानियों के ही होते हैं और अमेरिका में ये रहते हैं। इन्होंने जो है यहाँ पर रजत पदक जीता है। उसके अलावा जो आर्मेनिया है उसके खिलाड़ी हैं जी एम हैक मार, मार्टिरोसियन, इन्होंने जो है वो कांस्य पदक जीता है। इनके नाम याद रह जाए तो ठीक है, लेकिन आप जिन्होंने स्वर्ण जीता है और भारत की जो कोनेरू हम्पी है उनके बारे में तो आपको ज़रूर से नाम ध्यान रखना ही रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यह है मैग्नस कार्लसन, हैंडसम हंक, और इन्होंने जो है जो वुमेन्स वाला जो पुरुष वर्ग, सॉरी हाँ वुमेन्स नहीं, मेंस वाला जो पुरुष वर्ग का जो खिताब है वो इन्होंने जीता है चेस में। और ये आपको दिख जाएंगे हमारे भारत के Koneru Humpy. Koneru Humpy won silver at world chess blitz championship, यहाँ पर लिखा भी है, तो ये थोड़ा सा इससे ग्राफिक्स से आपको ध्यान रहेगा। अब देखिए फ्रेंड्स, जो मासिक घटनाओं का सार संग्रह है उसमें पहली न्यूज़ है वंदे भारत एक्सप्रेस को लेकर के। वंदे भारत एक्सप्रेस जो ट्रेन है वो तो हमने कई बार पढ़ लिया है, न्यूज़ में था। इस बार पश्चिम बंगाल में यानी वेस्ट बंगाल में भी जो है प्रधानमंत्री जी ने काफ़ी हिम्मत करके <laughs> प्रधानमंत्री जी ने जो है पश्चिम बंगाल में इसको लॉन्च किया है और हरी झंडी दिखाई है। तो हावड़ा से न्यू जलपाईगुड़ी जो है वहाँ के लिए जो है वंदे भारत एक्सप्रेस को जो है वो लॉन्च किया गया है। तो ये यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, Howrah to New Jalpaiguri Vande Bharat express train. और यहाँ नीचे आपको जो है हमारे प्रधानमंत्री जी हरी झंडी दिखाते हुए दिख जाएंगे यहाँ पर। फिर देखिए एक और जनरल सी न्यूज़ है कि छत्तीसगढ़ की जो पुलिस है, एक गांव है छत्तीसगढ़ का जिसका नाम है राजनांदगांव, वहाँ की जो पुलिस है उसको नशा विरोधी एक अभियान है जिसका नाम है निजात अभियान, उसके लिए अमेरिका के प्रतिष्ठित IACP award के लिए जो है वो नामांकित किया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट तो उस तरीके से नहीं है क्योंकि स्टेट न्यूज़ आ जाती है, लेकिन एक बार आप इन जनरल आप इसको पढ़ सकते हैं कि निजात नाम का जो इनका नशा मुक्ति अभियान है इसको अमेरिका के द्वारा जो है वो अवार्ड दिया गया है। फिर देखिए अभी हमारा जो इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल जो है वो आयोजित हुआ था, प्रधानमंत्री जी ने इसको संबोधन भी संबोधित भी किया है। इसका आयोजन कहाँ पर हुआ है तो भोपाल में हुआ है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का आयोजन कहाँ किया गया है, भोपाल में किया गया है। डायरेक्टली ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिया जाता है और फिर हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि दिल्ली में हर बार होता है कि दिल्ली में हुआ था कि कहाँ हुआ था, तो इसीलिए ध्यान रखिएगा कि भोपाल में इस बार जो है इसका आयोजन किया गया है। फिर देखिए कि इसराइल के नए प्रधानमंत्री के रूप में आ, किसने अभी शपथ ली है, तो बेंजामिन नेतन्याहू, जो पहले भी प्रधानमंत्री थे और अभी हाल ही में बीच में अभी जो है इनकी सरकार गिर गई थी, तो छठी बार इनको जो है इसराइल का प्रधानमंत्री इस बार चुना गया है। फिर देखिए महाराष्ट्र जो है आ, देश का पहला ऐसा राज्य बना है जिसने लोकायुक्त विधेयक जो है वो पारित किया है। पहली चीज़ तो ये इंपॉर्टेंट हो जाती है कि लोकायुक्त जो बिल है वो इन्होंने पारित किया है। दूसरी बात इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि इन्होंने चीफ मिनिस्टर और जो उसकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होती है, मंत्री परिषद होती है, इनको भी जो है इस ऑम्बुड्समैन के जो होता है लोकायुक्त या ऑम्बुड्समैन जिसको आप कहेंगे, इसके एम्बिट के अंदर इन, इन्होंने इसको इंक्लूड किया है, ठीक है। तो अब इसके ऊपर भी जो है शिकायती कार्रवाई जो है वो की जा सकती है। चीफ मिनिस्टर और काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के ऑफिस पे भी ये कार्रवाई ये करने के लिए पावरफुल है। तो ये इस विधेयक की खास बात है इसके अंदर। फिर देखिए कि भारतीय अमेरिकी किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिका की राष्ट्रीय अंतरिक्ष परिषद सलाहकार समूह में नामित किया गया है। तो राष्ट्रीय अंतरिक्ष सलाहकार परिषद वो भी अमेरिका की, उसमें एक इंडियन को जो है वो इंक्लूड किया गया जिनका नाम है राजीव बड़ियाल, ठीक है। हालांकि ये अमेरिका में ही रहते हैं लेकिन इनका संबंध जो है मूल जो है वो इनका भारत से है, तो नाम ध्यान रखिएगा, राजीव बड़ियाल इनका नाम है।
फिर देखिए कि भारत में वीर बाल दिवस जो है वो कब मनाया जाता है, तो 26 दिसंबर को हम वीर बाल दिवस मनाते हैं। ध्यान से पढ़िएगा, ये वीर बाल दिवस है, बाल दिवस नहीं है। बाल दिवस तो हम नवंबर में मनाते हैं, फोर्टीन ऑफ नवंबर, और वीर बाल दिवस जो है उसको 26 दिसंबर को मनाया जाता है। अब देखिए जो वीर बाल दिवस है, ये जो हमारे गुरु गोविंद सिंह जी जो थे, उनके जो पुत्र थे, तो उनकी जो शहादत हुई थी उसके प्रतीक के रूप में इस दिवस को मनाया जाता है। तो ये हमको थोड़ा ध्यान रखना है। वीर बाल दिवस जो है गुरु गोविंद सिंह जी के जो पुत्र थे उनके शहादत दिवस के रूप में इसको मनाया जाता है। फिर देखिए केंद्रीय गृह मंत्री जो है उन्होंने बीएसएफ के लिए, जो होम मिनिस्टर साहब है उन्होंने बीएसएफ के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है प्रहरी ऐप। तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप स्टार लगा लीजिएगा, याद रखना है इसको आपको। तो ये देखिए ये है हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी और इन्होंने प्रहरी ऐप जो है उसको लॉन्च किया है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है, प्रहरी ऐप को लॉन्च किया गया है, बीएसएफ के लिए ये ऐप है। फिर देखिए नेपाल के अंदर नए प्रधानमंत्री का जो है चुनाव हुआ था और यहाँ नए जो प्रधानमंत्री बने हैं उनका नाम है पुष्प कमल दहल प्रचंड। तो ये नाम आप ध्यान रखिएगा, पुष्प कमल, कमल कौन से, पुष्प कौन सा वाला, कमल, तो इसे याद रख लीजिएगा। हालांकि मुझे नहीं लगता कि एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन जो है आपसे पूछा जाएगा। फिर देखिए कि जो आपका सीबीडी है, ये मैंने आप, अभी आपको बताया था, तो कुनमिंग चाइना के अंदर इसको आयोजित किया जाने वाला था, लेकिन मॉन्ट्रियल के अंदर जो है इसको आयोजित किया गया है। तो इसके बारे में हम डिटेल में आगे पढ़ेंगे कि क्या-क्या बातें इन्होंने कही है, क्योंकि काफ़ी सारे टारगेट्स ये रखते हैं कि 2030 तक ऐसा ऐसा कर देंगे, कई सारी कस्में खाते हैं ताकि एक टारगेट रहे कि हमको क्या-क्या अचीव करना है। फिर देखिए कि साहित्य अकादमी के कई सारे पुरस्कार हैं, जैसे कि यहाँ पर पहला पुरस्कार देखिए साहित्य अकादमी पुरस्कार। तो किसको ये पुरस्कार प्रदान किया गया है? बद्री नारायण करके एक राइटर है, उनको उनकी एक कृति है जिनका नाम, जिसका नाम है तुमड़ी, तुमड़ी के शब्द, तो उसके लिए ये पुरस्कार इनको दिया गया है। फिर देखिए एक और पुरस्कार यहाँ पर देख लेते हैं, राजस्थानी भाषा के अनुवाद, यानी कि साहित्य पुरस्कार में एक अनुवाद करने वाला पुरस्कार भी होता है, जो ट्रांसलेशन वाला पुरस्कार होता है। तो गुजराती का एक उपन्यास था जिसका नाम है अखूट, नहीं सॉरी, गुजराती का एक उपन्यास था, उसको जो है मदन गोपाल लड्ढा ने राजस्थानी में ट्रांसलेट किया है और उसका नाम रखा है उन्होंने अखूट तासलो। तो तासलो अपना ही वर्ड है ना, इसलिए अखूट तासलो में उन्होंने इसका अनुवाद किया है और इसके लिए इनको जो है अनुवाद के अनुवादक का जो पुरस्कार है वो दिया गया है। फिर देखिए एक और अवार्ड है, वो है साहित्य अकादमी ने किसे साहित्य अकादमी भाषा सम्मान प्रदान किया है। तो साहित्य अकादमी भाषा सम्मान जो है डॉक्टर उदयनाथ झा जो है उनको प्रदान किया गया है। तो ये तीनों अवार्ड्स आपको याद रखना है साहित्य अकादमी के रूप में। फिर देखिए यहाँ पर एक बीच में अपनी न्यूज़ छोड़ी थी, कौन सी न्यूज़ है? हाँ, भारत और नेपाल के बीच में संयुक्त सैन्य अभ्यास जो है जिसका नाम है सूर्य किरण, ऑपरेशन सूर्य किरण, इसका सिक्सटीन्थ एडिशन जो है वो किया गया। तो ये, ये जो आयोजन है ये कहाँ किया गया? तो ये जो है नेपाल के अंदर हुआ, सलझंडी नाम की जगह है, वहाँ पर इसका आयोजन किया गया। अब देखिए कि ये जो ऑपरेशंस होते हैं इनके नाम वो लोग पूछ लेंगे और नाम के साथ साथ में जगह भी पूछ लेते हैं कई बार, तो नाम और जगह दोनों याद रखिएगा। सूर्य किरण किसके, किन दो देशों के बीच में होता है? तो नेपाल और भारत के बीच में होता है। जगह का नाम याद रखिएगा, सलझंडी इस जगह का नाम है।
फिर देखिए एक और जो है न्यूज़ है इसी से रिलेटेड, इसलिए इसको यहीं पढ़ लेते हैं। एक काजिंद नाम की एक्सरसाइज है, काजिंद यानी कि कजाकिस्तान और इंडिया के बीच में ये संयुक्त सैन्य अभ्यास है और इसका भी अभी हाल ही में आयोजन किया गया था। इसका आयोजन हुआ था उम, उमरोई मेघालय के अंदर, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ तक हम पढ़ चुके थे। हाँ, अर्जेंटीना वाला हमने देख लिया। अर्जेंटीना ने जो है ये कप कौन सी बार जीता है, तो तीसरी बार ये कप जीता है और 36 वर्ष बाद में जो है इस कप को जीतने में ये कामयाबी हासिल की है। फिर देखिए कि 19 से 25 दिसंबर तक कौन सा सप्ताह मनाया गया, तो सुशासन सप्ताह यानी कि गुड गवर्नेंस वीक जो है वो मनाया गया। तो गुड गवर्नेंस आपको पता ही है कि 25 दिसंबर जो अटल बिहारी वाजपेयी जी की जयंती है उसको हम गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाते हैं। तो सुशासन सप्ताह जो है वो 19 से 25 दिसंबर को मनाया गया। फिर देखिए द इकोनॉमिस्ट ने जो है 2022 की वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक जो है उसको जारी किया और इसके अंदर फिनलैंड जो है वो टॉप मोस्ट कंट्री के रूप में जो है वो नामांकित हुआ है। तो ये जो विश्व खाद्य सुरक्षा सूचकांक है इसके बारे में हम आगे और पढ़ेंगे। जारी किसने किया है? द इकोनॉमिस्ट ने किया है। और सबसे जो अच्छे अच्छे देश हैं आपको पता ही है, स्वीडन है, फिनलैंड है, नॉर्वे है, अपना तो सपना है जाना, तो <laughs> जो है फिनलैंड ने जो है इसमें टॉप पोजीशन हासिल की है। फिर देखिए 2022 का वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक जो है इसमें भारत का स्थान कौन सा है, तो 68वां स्थान है, बहुत भुखमरी है तो 68वां स्थान है। हालांकि ये बात ठीक नहीं है, खैर फिर भी क्या कर सकते हैं, 68 तो पोजीशन इंडिया की है। फिर देखिए कि संयुक्त अरब अमीरात का चंद्र मिशन, ये मैंने राशिद के बारे में आपको बता ही दिया था, आगे और पढ़ लेंगे इसके बारे में डिटेल्स को। फिर देखिए एफ I H महिला हॉकी नेशंस कप है, ये मैंने आपको बताया था, भारत ने इसको जीता है और इसका आयोजन कहाँ पर किया गया, तो वालेंसिया स्पेन में जो है इसका आयोजन किया गया है। याद रखिएगा आयोजन कहाँ किया गया और जीता किसने है, दोनों ही चीज़ें एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। फिर देखिए कि हुरून ग्लोबल 500 की सूची में किस कंपनी को जो है वो स्थान शीर्ष स्थान मिला है, तो ऑफ कोर्स कंपनी का नाम है तो एप्पल को ही इसमें शीर्ष स्थान दिया गया है। फिर देखिए कि उत्तर प्रदेश के 22 राजकीय मेडिकल कॉलेजों में कौन से अस्पताल प्रबंधन सूचना प्रणाली, प्रणाली सॉरी जो हॉस्पिटल्स को एक तरीके से मैनेजमेंट करने के लिए एक प्रणाली जो है इंफॉर्मेशन सिस्टम जो है उसको लॉन्च किया गया है और उसका नाम है ई सुश्रुत। ठीक है, सुश्रुत आपको पता है कि एक महान सर्जन हुए थे एंशिएंट इंडिया में और जब हम फिफ्थ सिक्स क्लास में थे तो उनके बारे में हम पढ़ते भी थे किस प्रकार से जो फ्रूट्स वगैरह जो सब्जियां वगैरह होती है उसके ऊपर वो ऑपरेशन की टेक्निक्स वगैरह, सर्जरी की टेक्निक्स वगैरह वो लोग जो है उसमें सिखाते थे। तो सुश्रुत, चरक, इन सब के नाम तो आपको पता होंगे। तो ई सुश्रुत नाम की जो है एक हॉस्पिटल की प्रबंधन प्रणाली जो है वो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा लॉन्च की गई है।
फिर पेटा इंडिया के बारे में भी आपने सुना होगा, जो एनिमल राइट्स को लेकर के काफ़ी अवेयरनेस जो है वो चलाते हैं। और इसमें शायद एक बार कोई कंट्रोवर्सी भी हो गई थी, कहा था कि अनिल कपूर तो है चिकन का ऐड कर रहे हैं और उनकी बेटी कहती है कि डॉग्स को बचाइए और उनको बचाइए, ऐसे करके कुछ एक कंट्रोवर्सी थी। तो ये मोस्टली हीरो हीरोइंस को ही मिलता है। तो इस बार सोनाक्षी सिन्हा को ये अवार्ड दिया गया है, जिसमें वो पैरवी करती हैं कि भाई जानवरों को बचाइए, जो चमड़ा होता है उसकी चीज़ों को यूज़ मत कीजिए, क्योंकि चमड़े के लिए जानवर को मारा जाता है, ये वो blah blah blah, that's the thing. फिर देखिए अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की सत्तरवीं एशिया एवं प्रशांत क्षेत्रीय बैठक जो है वो कहाँ पर संपन्न की गई है? तो श्रम संगठन यानी कि इंटरनेशनल लेबर लेबर ऑर्गेनाइजेशन, इसका सेवनटीन्थ एशिया एवं प्रशांत क्षेत्रीय बैठक जो है वो सिंगापुर के अंदर आयोजित की गई है। तो इसको थोड़ा सा हम अंडरलाइन कर सकते हैं, इसके बारे में हम आगे और पढ़ेंगे। फिर देखिए आईटीएफ वर्ल्ड चैंपियनशिप अवार्ड जो पुरुष एकल है उसको किसने जीता है? तो पहली बात तो ये टेनिस से रिलेटेड है और इसको राफेल नडाल ने इस बार जीता है। फिर देखिए बांग्लादेश के अंदर जो है पहली बार मेट्रो ट्रेन जो है वो लॉन्च होने वाली है और इसको शुरू किस कौन कर सकता है? तो इंडिया में किसने स्टार्ट किया, किसकी हेल्प से मेट्रो ट्रेन आई है? जापान की सहायता से। तो वहाँ पर भी जो है जापान की सहायता से बांग्लादेश में मेट्रो ट्रेन को स्टार्ट किया जा रहा है। फिर देखिए नवा विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो जो है उसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? तो गोवा में किया गया है। तो आयुर्वेद कांग्रेस का आयोजन कहाँ पे हुआ है? गोवा में। और जो इंटरनेशनल साइंस जो हमने अभी पढ़ा था, कौन सा है, अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान क्या था वो, इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल, तो इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था? भोपाल में। और नवी विश्व आयुर्वेदिक कांग्रेस का आयोजन कहाँ पर हुआ है? गोवा में। तो ये दोनों ही पॉइंट्स आप थोड़ा सा याद रखिएगा। ऐसे आप अगर लिंक करके पढ़ेंगे तो याद करने में थोड़ी सी आसानी रहेगी। फिर देखिए भारतीय ओलंपिक संघ जो है उसकी पहली महिला अध्यक्ष के रूप में किसे चुना गया है? तो पीटी उषा जो कि एक स्प्रिंटर रही हैं, उनको जो है पहली बार किसी महिला को इसका अध्यक्ष बनाया गया है भारतीय ओलंपिक संघ का, तो नाम भी ध्यान रखना है। फिर देखिए एक बुक है, क्योंकि मिशेल ओबामा ने लिखी है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। बुक का नाम है the light we carry overcoming the uncertain times, ठीक है, तो ये मिशेल ओबामा की किताब है। फिर देखिए अल्पसंख्यक कार्य मंत्रालय ने प्रधानमंत्री कौशल को काम कार्यक्रम को नया नाम दिया है, उस नए नाम का नाम बताइए, तो वह है प्रधानमंत्री विरासत का संवर्धन पीएम विकास। तो पीएम विकास जो है वो किससे संबंधित है? प्रधानमंत्री कौशल को काम कार्यक्रम, ठीक है, कौशल को काम यानी कि अगर आपके पास स्किल है तो आपको रोजगार भी मिलेगा, उससे रिलेटेड ये स्कीम है। तो पीएम विकास का नाम आपको ध्यान रखना है। फिर देखिए एक कौन से खिलाड़ी है जिन्होंने 500 छक्के लगाए हैं अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में? तो भारत के ही हैं ये, और भारत के पहले हैं और विश्व के दूसरे बल्लेबाज हैं, ये भी ध्यान रखना है। भारत के तो पहले हैं और वर्ल्ड के दूसरे हैं, नाम है इनका रोहित शर्मा। फिर देखिए तमिलनाडु के अंदर एक जानवर वहाँ पर है, स्टेट एनिमल भी है उनका, जिसका नाम है नीलगिरी ताहर। इसकी अगर आप इमेज देखेंगे, गूगल पे डालिएगा, आपको मिल जाएगी। तो ये जो राजकीय पशु है, इसके संरक्षण के लिए एक परियोजना भी इन्होंने लॉन्च की है, तो उसका नाम है प्रोजेक्ट नीलगिरी ताहर, ठीक है। और ज़्यादा हम इसमें इसलिए नहीं पढ़ रहे क्योंकि आर आर एस में नहीं पूछते हैं वो आई यू सी एन की लिस्ट में कौन से पे आता है, इंडेंजर्ड है कि कौन सा है और कौन से रंग का है, कौन से हैबिटाट में है, कि ऐसा कुछ क्वेश्चन वहाँ नहीं पूछते, इसलिए हम इतने डिटेल में नहीं जाएंगे। यूपीएससी का होता तो वहाँ आपको जो है स्पेशली इसको पढ़ना पड़ता, पूरा अच्छे तरीके से रंग तक पढ़ना पड़ता है, कुछ भी पूछ लेते हैं वहाँ पर, तो इसलिए खैर इसको हम यहाँ पर लीव इट कर सकते हैं। फिर देखिए कि जो यूनेस्को है उसने अपनी अब एक टेंटेटिव लिस्ट निकाली है, जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट होती है, विश्व विरासत सूची स्थल होते हैं, उसके लिए एक पोटेंशियल या टेंटेटिव जिसको हम कहें, या हिंदी में अगर आप उसको कहेंगे तो संभावित सूची, इंग्लिश में कहेंगे तो पोटेंशियल साइट या फिर टेंटेटिव साइट ऐसा कहेंगे इसको। तो उसकी एक सूची निकाली है, उसके अंदर तीन जो जगह हैं उनको इसने इंक्लूड किया है इसके अंदर। पहला तो है मोढेरा के सूर्य मंदिर। मोढेरा आपको पता है कहाँ पर है, गुजरात के अंदर है। गुजरात का ही एक शहर है वडनगर। वडनगर के बारे में आप जानते होंगे क्योंकि प्रधानमंत्री का संबंध यहीं से है। और एक जगह और है जो कि बहुत पहले से 2006 से जो है वो इस लिस्ट के अंदर है, वो है आपका wild ass sanctuary of Little Rann Kutch. जो लिटिल रन है वहाँ की वाइल्ड एस सेंचुरी जो है वो 2006 से इस टेंटेटिव लिस्ट के अंदर है। तो हालांकि उसके बारे में अभी आपको नहीं ध्यान रखना है, अभी तो आप ये ध्यान रखिए कि तीन जो क्षेत्र हैं उनको, तीन जो साइट्स हैं उसको इसने यूनेस्को ने अपनी टेंटेटिव साइट में इंक्लूड किया है या संभावित सूची में डाला है। पहला तो है मोढेरा के सूर्य मंदिर, दूसरा है वडनगर शहर गुजरात का, और तीसरा जो है वो है आपका उनाकोटी श्रृंखला में पत्थरों से उकेरी गई जो है एक मूर्तियां हैं या टेम्पल टाइप कह लीजिए। तो उनाकोटी कहाँ पर है, त्रिपुरा के अंदर है। तो ये वहाँ की साइट है और इसको अभी हम पिक्चर भी देख लेते हैं ताकि हमको याद रहे। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये उनाकोटी है जो कि त्रिपुरा के अंदर है, और ये आप देख सकते हैं कि ये जो माउंटेन्स है, जो चट्टाने हैं, वहाँ पर कितनी सुंदर जो है यहाँ पर इसको एनग्रेव किया है इन्होंने, उकेरा है। तो ये हमको इसमें ध्यान रखना है कि यूनेस्को की टेंटेटिव लिस्ट जो है और संभावित सूची जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट की, उसमें इसको इंक्लूड किया गया है। अच्छा, अब यहाँ पर एक फैक्ट और ध्यान रखते हैं कि गुजरात से चार साइट्स हैं जो कि वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में ऑलरेडी इंक्लूडेड हैं। पहली तो है आपकी चंपानेर, चंपानेर। दूसरी साइट है आपकी रानी की वाव, ये तो आपने पढ़ा ही होगा, याद आ ही गया होगा आपको, रानी की वाव। तीसरी साइट है आपकी अहमदाबाद, और चौथी साइट है आपकी धोलेरा, ठीक है, सॉरी धोलावीरा, धोलेरा नहीं धोलावीरा, ठीक है। तो ये चारों साइट्स आप ध्यान रखिएगा कि गुजरात के चार स्थल ऑलरेडी जो है वो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में हैं। टाइम पत्रिका वाली न्यूज़ हमने पढ़ी ली थी। फिर देखिए कि स्क्वैश जो चैंपियनशिप अभी हुई है, राष्ट्रीय स्क्वैश चैंपियनशिप, इसके अंदर जो पुरुष एकल का खिताब है वो अभय सिंह ने जीता है।
और लास्ट आज का जो इसमें खबर है वो है बॉम्ब साइक्लोन को लेके। ये बॉम्ब कहाँ पे फूटा है? तो ये बॉम्ब साइक्लोन आया है आपका अमेरिका के अंदर। तो हो सकता है पूछ ले कि हाल ही में चर्चा में रहा ये साइक्लोन किस क्षेत्र को इसने प्रभावित किया है? तो यूएसए को प्रभावित किया है, ठीक है। सो हम मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो के अंदर और नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं का सार संग्रह। सो आप देखते रहिए चैनल के साथ में बने रहिएगा। Thank you very much for listening.